विडियो में जानेंगे अपनी पूलिशी की मैच ओर्टी वैलू अगर अगर आप पिए पूलिशी ओल्ड रहे है तो आपको जरूर पता होना चीजिए जब आपकी पूरी होगी तो आपको उसकी मैच ओर्टी वैलू कितनी मिलेगी आज हम calculate करेंगे 2010 से लेकर के 2025 तक के बीच में अगर हमने कोई PLI policy open कराई है तो उसका maturity value क्या होगा साथ ही अगर हमने वो PLI policy 2,3,5,5,10,000 के कराई है तो हमारी PLI policy की maturity value कितनी होगी फ्रेंट्स PLI policy को calculation करने के लिए हमें 3 चीज़े जरूरी है उसमें नमबर एक पर है PLI policy का समशोड amount हमें पता होना चाहिए दूसरा हमें policy की open date पता होनी चाहिए और तीसरी हमें PLI policy की maturity date है वो पता होनी चाहिए यह देखिए एक लाग की PLI policy है और इसकी open date है 2010 यानि ये 2010 में किसी भी मैने में कभी भी open की हुई हो यानि ये 2010 में open होई थी और इसकी maturity date है वो 2025 में होगी तो हम कैसे इसकी PLI policy की maturity calculate कर रखते हैं तो आगे देखते हैं ये हमारी PLI है वो 15 साल run कर रही है यानि हमारी PLI policy total 15 साल के लिए है और इसका maturity amount क्या होगा है तो अब हमने इसका bonus calculate करना होगा 2010 से लेकर के 2025 तक अब हम देख लेते हैं 2010 से 2025 तक bonus rate क्या था या क्या है या आने वाले टाइम में क्या रहेगा उसको कैसे calculate करना है ये देखिए ये जो bonus rate है ये bonus कैसे calculate होगा इसका पहले हमें bonus rate पता होना चाहिए 2010 में इसका जो bonus rate था 2010 और 2011 में 6000 रुपय था और उसके बाद 2011-2012 में ये अठावन सो रुपय था और 2012 से लेकर 2020 तक इसको कोई change नहीं किया गया तो 2012 से जो 20 तक है वो bonus rate अठावन सो रहा और जो आठ साल है यानि 9 साल तक सेम रहा तो एक साल उपर हो गया और आठ साल का bonus है वो चालिस अजार चार सो हो गया यह देखिए यहां पर मैंने detail में बताया है अठावन सो इन्टू एट पराबर चालिस अजार चार सो यानि 5 अजार आठ सो को हम आठ से गुना करेंगे तो चालिस अजार चार सो रुपय अमाउंट आ जाएगा जो मैंने यहां पर लिख दिया है उसके बाद 2021 में यह बोनस रेट करोना काल की वज़े से कम हो गया था यानि 52 हो गया था तो बावन सो का 5 साल हो गया 21 से 25 साल का बोनस हो गया 26 अजार तो ये बोनस 26,000 हो गया अब ये जो टोटल बोनस है इसको हम जोड देंगे यानि 2010 से 11 में 6,000 2011 12 में 500 और 12 से 20 तक 46,400 रुपे टोटल हो गया और 21 से 25 का है 26,000 अब ये टोटल जोडने पर हमारा जो बोनस है वो आएगा 84,200 रुपे यानि 84,200 रुपेज हमारा जो है बोनस होगा अब ये तो हमारा खाली बोनस बोनस हो गया और साथ ही आपको मैं बताऊंगा अगर आपकी PLI पोलिशी एक लाग की है दो लाग की है पांच लाग की है तो उसका बोनस कैसे कैलकुलेट होगा वो आगे देखते रहे ना continue वीडियो तो अब हम आगे बढ़ते हैं जो maturity amount है उसमें हमें क्या-क्या मिलता है एक तो समस्योड amount मिलता है यानि हमारी कितने लाग की पोलिशी थी और उसके उपर दूसरा मिलता है बोनस है अब यह जो बोनस है यह टोटल 15 साल का बोनस हो गया तो यह जो maturity amount है उसमें होगा समस्योड amount प्लस टोटल बोनस है अब यह एक लाग रुपए की पोलिशी थी और इसका बोनस बन गया 84,200 तो जो इसकी maturity है वो होगी यानि maturity amount या maturity value होगी 1,84,200 रुपए 1,84,200 रुपए इस policy की maturity value होगी जब आप policy को maturity करेंगे तो आपको यह value दी जाएगी यह account में आपके transfer कर दिया जाएगा या आपको check मिलेगा इसका अब यह देखिए अगर हमारी policy 1,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 से गुना करोगे या multiply करोगे तो आपकी पॉलिशी की जो maturity value है वो आ जाएगी 9,2009,21,000 वहीं अगर 10 लाग की है तो आप इसको 10 से multiply कर दोगे एक लाग की जो maturity हो इसको 10 से गुना कर दोगे तो आपकी आ तो यहां से यह आपने एक और दो साल का बोनस आपने छोड़ देना है तो आपने 46,400 यह ले लेना है यहां से 2012 से 20 तक और आपका जो बोनस है वो 23 तक है तो आपने इसमें से 500 के साफ से 2 साल का बोनस कम कर देने यानि 10,400 रुपए इसमें से आपने माइनस कर देने है जो बोनस आएगा उसको टोटल जोड़ देना है वो आपकी PLI पोलिशी की मैचोटी वैलू ही आपकी पोलिशी अगर जैसे 27 में पूरी हो रही तो आपने 2 साल का बोनस है इसमें एड कर देना है तो आपकी PLI पोलिशी है वो उसकी मैचोटी वैलू आसानी से निकल जाएगी अगर आप भी अपनी PLI पोलिशी की मैचोटी वैलू जानना चाहते है तो चैनल पर बने रहे चैनल को सब्सक्राइ करके रखे आने वाले टाइम मैं आपकी PLI पोलिशी की मैचोटी वैलू भी कैलकुलेट करके बताऊंगा 10 साल 12 साल 15 साल 20 साल मतलब हर एज ग्रूप के लिए मैं PLI का जो मैचोटी कलेम का वीडियो है वो यूटूब पे डालूँ आपने चैनल पर इसके लिए आपने जय वारत